हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? मुझे उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे। तो देखो स्टूडेंट्स, आज हम लोग क्या करेंगे, तो आज हम करने वाले हैं प्रॉब्लम सेट सेवन के क्वेश्चंस को। तो यहाँ पर हम कौन सा क्वेश्चन देखने वाले हैं इस प्रॉब्लम सेट का, तो प्रॉब्लम सेट सेवन का हम लोग यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन जो है इसको सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। और आप लोगों को बता दूँ कि हम लोगों ने पिछले वीडियोज में क्या किया था, तो जो हमारे प्रैक्टिस सेट है, प्रैक्टिस सेट सेवन से लेकर के फाइव तक के प्रैक्टिस सेट्स को हमने कंप्लीट कर लिया है। तो आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर के पिछले वीडियोज को देख सकते हैं। तो चलिए अभी स्टार्ट करें। ये रहा आपका फर्स्ट क्वेश्चन। इसमें लिखा है कि write the correct alternative answer for each of the following question, जिसमें से पहला सवाल आप लोगों के सामने ये रहा। इसमें लिखा है कि which of the following data is not primary, यानी कि यहाँ पे देखो कुछ स्टेटमेंट दिया गया है, तो इसको पढ़ने से आपको समझ में आएगा कि यहाँ पे डेटा की बात की जा रही है, ठीक है। तो आपको बताना है कि इसमें से कौन सा डेटा प्राइमरी नहीं है। देखो यहाँ पे क्या लिखा है, नॉट प्राइमरी, तो कौन सा डेटा प्राइमरी नहीं है वो आप लोगों को यहाँ पर बताना है। तो पहला हम जरा पढ़ के देखते हैं। देखो क्या लिखा है, by visiting a certain class gathering information about attendance of a students, यानी कि हम क्या कर रहे हैं, हम हर एक क्लास में जा रहे हैं और जा करके पता कर रहे हैं स्टूडेंट्स के अटेंडेंस के बारे में। तो बताना जरा ये कैसा डेटा हो जाएगा। देखो हम खुद जा रहे हैं, वहां पे जाकर के डेटा कलेक्ट कर रहे हैं, यानी कि ये हमारा प्राइमरी डेटा हो जाएगा। इसमें क्या बोला था कि नॉट प्राइमरी, यानी नॉट प्राइमरी यानी वो सेकेंडरी डेटा होगा, ठीक है। तो हमें सेकेंडरी डेटा इसमें ढूंढना है, तो ये तो इसका आंसर नहीं होगा, इसको काट दो। दूसरा, by actual visit to homes to find number of family members, यानी हमें, हम क्या कर रहे हैं, हम हर एक घर में जा रहे हैं, ठीक है, पूरा फिजिकली हम घर घर जा रहे हैं और जा करके वहां पे डेटा निकाल रहे हैं कि फैमिली मेंबर्स कितने हैं किसी घर में। तो ये भी बताना जरा कैसा डेटा है, ये भी तो प्राइमरी हुआ क्योंकि हम घर घर जा रहे हैं और जा करके डेटा निकाल रहे हैं, यानी कि ये प्राइमरी डेटा हो जाएगा। अच्छा, अब ये सी वाला देख लो कि to get information regarding plantation of soybean done by each farmer from the village talathi, यानी देखो हमने यहाँ पे इंफॉर्मेशन निकाला प्लांटेशन ऑफ सोयाबीन के बारे में, लेकिन कहाँ से निकाला है, तो जो तलाठी है ना वहां से निकाला है। अब तलाठी ऑफिस आप जानते हो ना, जहाँ पे सारा डेटा वगैरह लिखा रहता है, जैसे किसी गांव में होता है तलाठी ऑफिस कि इस गांव में कितने लोग, मतलब किसको कितनी जमीन, किसके ऊपर कितनी जमीन है, ये सारी चीजें इस ऑफिस में रहती हैं, ठीक है, उस गांव के बारे में। तो हम लोग ये तलाठी ऑफिस में गए और वहां का जो डेटा था उससे हमने ये इन्फॉर्मेशन कलेक्ट किया। तो बताना जरा क्या हम इसमें घर घर जा करके, गांव गांव जा करके पता किया हमने क्या? नहीं, हम लोगों ने बस वो जो तलाठी ऑफिस था वहां पर गए और जा करके हम लोगों ने इन्फॉर्मेशन इकट्ठा कर ली। तो बताना जरा ये किस टाइप का डेटा हो जाएगा, तो ये आपका सेकेंडरी डेटा होगा क्योंकि इसमें आप फिजिकली नहीं जा रहे हो, घर घर आप फिजिकली नहीं जा रहे हो, ठीक है। आप ऑफिस में गए, पहले से डेटा पड़ा हुआ था उसको उठाया, बस आपने कलेक्ट कर लिया, तो वो हमारा सेकेंडरी डेटा हो जाएगा। हमें यहाँ पे सेकेंडरी डेटा ही तो बताना था ना, तो इसीलिए ये आपका सही आंसर होगा, इसको आप टिक करो, ठीक है। बाकी ये देख लो, review the cleanliness status of canals by actually visiting them. लो भैया हम एक्चुअली में जा रहे हैं, फिजिकली जा रहे हैं, तो ये भी हमारा प्राइमरी डेटा ही होगा, ठीक है, समझ में आ गया। तो ये आपका आंसर है, इसको आप सेलेक्ट कर लेना।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि what is the upper class limit for the class. बताइए कि इस क्लास में अपर क्लास लिमिट कौन सा होगा। अपर क्लास लिमिट आप जानते हो, देखो ये हमारा लोअर क्लास लिमिट, ये हमारा अपर क्लास लिमिट। तो अपर क्लास लिमिट क्या है, 35 है, तो इसको आप टिक कर लो, यानी कि option B is the correct answer. Okay, next है कि what is the class mark of class 25 to 35, यानी इस क्लास के लिए क्लास मार्क क्या होगा। तो क्लास मार्क निकालने का तरीका मैंने आपको क्या बताया था, आइए देख लेते हैं। मैंने बोला था इसका एवरेज निकाल लेना, लोअर क्लास लिमिट और अपर क्लास लिमिट दोनों को जोड़ दो, 2 से डिवाइड कर दो, पाँच पाँच दस का जीरो एक आ गया, दो तीन पाँच एक छः डिवाइडेड बाई टू, कैंसिलेशन करोगे तो 30 आएगा। 30 कहाँ पर है बताना जरा, तो option D is the right answer, क्योंकि यहाँ पर है 30, ठीक है। तो ऐसे करके आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, ये इसका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि if the classes 0 to 10, 10 to 20, 20 to 30 इस प्रकार से अगर ये क्लासेस दी गई हैं तो then in which classes should the observation 10 be included, यानी कि मान लो इस प्रकार से क्लासेस दी गई हैं 0 से 10, 10 टू 20, 20 टू 30, तो देखो ये ध्यान से, ये कैसी क्लासेस है, ये आपकी कंटिन्यूअस क्लासेस है, ठीक है। तो अगर ये कंटिन्यूअस क्लासेस इस प्रकार से दी गई हैं तो आपको बताना है कि कौन सी क्लास में ये जो 10 आपका ऑब्जर्वेशन है ना वो लाई करेगा, कौन से क्लास में वो जाएगा। तो चलो बताओ कौन से क्लास में हम उसको इंक्लूड करेंगे प्यारे दोस्तों। तो हम लोगों ने कंटिन्यूअस क्लासेस में देखा था, क्या देखा था जरा देखो, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है 0 से 10, 10 टू 20, 20 टू 30, इस प्रकार से। अब बताओ 10 को मैं कहाँ पे लिखूं, 10 इधर भी है इधर भी है, तो मैंने आपको बताया था यहाँ पे इस क्लास में ना वही सारे ऑब्जर्वेशंस आएंगे जो 10 से कम हो। अगर 10 आया तो यहाँ पर आएगा इस वाले क्लास में, तो ये कौन से क्लास में जाएगा, 10th वाला ऑब्जर्वेशन, तो ये जाएगा हमारा 10 टू 20 वाली क्लास में। तो 10 टू 20 कहाँ पर है देख लो फटाफट से, ये रहा, यानी कि ऑप्शन बी आपका सही जवाब हो जाएगा, उसको आप लोग टिक कर सकते हो, ठीक है। तो फोर्थ क्वेश्चन का आंसर भी मैंने आपको बता दिया। अब अगला सवाल देख लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, हाँ अब थोड़ा सा यहाँ पे आपको कैलकुलेशन करके दिखाना पड़ेगा। और मैं आपको बताऊं, देखो यहाँ पे क्या लिखा है कि अगर x क्या है, यहाँ पे x बार आएगा क्या शायद से, यस यहाँ पे x बार आ जाएगा, ठीक है। X बार क्या है, मीन है, किसका मीन है, तो x1, x2 फिर dot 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 xn, मतलब यहाँ पर ये जो सारे आपके ऑब्जर्वेशंस है ना वो कहाँ तक है, n तक है। n तक मतलब कुछ भी नंबर हो सकता है, 100 भी हो सकता है, 200 भी हो सकता है, 300 भी हो सकता है, 5000 भी हो सकता है, कितने भी ये नंबर्स है, ठीक है। n numbers बोला गया है, यानी वो जो ऑब्जर्वेशंस है कितने भी हो सकते हैं, ठीक है। फिर उसी प्रकार से ये जो y बार है ना, y बार, ओके, तो y बार क्या है, ये ना इस ऑब्जर्वेशन का मीन है। देखो इस ऑब्जर्वेशन का मीन आपका x बार है और इस वाले ऑब्जर्वेशन का मीन क्या है, y बार है। और ये जो z बार है ना, z बार, देखो z बार ये किसका मीन है, तो ये इस वाले ऑब्जर्वेशन और इस वाले ऑब्जर्वेशन यानी दोनों का मीन है, ठीक है। तो फिर हमें क्या बताना है, ये z बार हमें फाइंड करना है, ठीक है। Z, ये जो z बार है वो कितना होगा वो हम लोगों को यहाँ पर बताना है। अब ये कैसे किया जाए, है ना, आपके मन में तो सवाल आ ही रहा होगा, पर चिंता मत करो, हम आपको सॉल्व करके दिखाते हैं प्यारे दोस्तों। रुकिए, पहले एक काम करते हैं, इसको यहाँ से हटा देते हैं। चलिए यहाँ पर देखिए आपका फिफ्थ सब क्वेश्चन, इसमें क्या लिखा हुआ है कि ये जो आपका एक्स बार है ना, ये क्या है, मीन है। किसका मीन है? तो ये जो सारे ऑब्जर्वेशंस दिए गए हैं एक्स वन एक्स टू, फिर इसी प्रकार से कहाँ तक है, ये एक्स एन तक है। यानी कि यहाँ पे जो ऑब्जर्वेशंस है ना वो कितने भी हो सकते हैं। एन का मतलब क्या, एन का वैल्यू कुछ भी हो सकता है, टेन भी हो सकता है, हंड्रेड भी हो सकता है, टू हंड्रेड भी हो सकता है, फाइव हंड्रेड भी हो सकता है, हम यहाँ पे कुछ बोल नहीं सकते, ठीक है। तो इन सभी ऑब्जर्वेशंस का मीन ये दिया है। और ये देखो ये वाई बार जो है ये किसका मीन है, तो वो ये सारे ऑब्जर्वेशंस का मीन है। फिर उसके बाद अगर मैं जेड बार की बात करूं, ये देखो ये जेड बार है, तो ये किसका मीन है, ये ना देखो x one x two dot dot कहाँ तक गया है, एक्स एन, और फिर ये वाई वन वाई टू और ये कहाँ तक गया है, वाई एन तक गया है। मतलब इन दोनों का मीन क्या है, इन दोनों का मीन आपका जेड बार है। तो फिर हमें जेड बार बताना है कि कितना होगा, क्या होगा, ठीक है। अब ये हम कैसे बताएंगे, देखो देखने में आपको लग रहा होगा इसमें एक्स वाई क्या क्या दिया है, कुछ समझ नहीं आ रहा, पर है बहुत आसान। अब मैं आपको सॉल्व करके बताऊं। यहाँ पे हम पहले लिख देते हैं सॉल्यूशन, ठीक है। यहाँ पे हम लिख देते हैं सॉल्यूशन। अब ये कैसे सॉल्व होगा समझिएगा ध्यान से। जैसे कि हम लोगों ने क्या देखा कि एक्स बार क्या है, इसका मीन है। आप सोचो कि अगर मुझे ये सारे ऑब्जर्वेशंस का मीन निकालना है तो यहाँ पे फॉर्मूला मेरा क्या बनेगा, X bar which is equal to क्या होगा, ये जो सारे ऑब्जर्वेशंस रहेंगे इनका मैं टोटल करूंगी, इनका सम करूंगी और डिवाइड कर दूंगी इनके नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से, है ना। यानी हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, X one X two plus X three, ऐसे करके ये पूरा कहाँ तक लिखेंगे, एक्स एन तक लिखेंगे, और नीचे क्या आएगा, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस। अब आपको कैसे पता चलेगा कि यहाँ पे कितने नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस हैं, तो देखो यहाँ पे एन दिया है ना, तो एन नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस यहाँ पे दिए गए हैं, आप ऐसे समझिएगा, ठीक है। तो एन को हम नीचे लिख देंगे, बराबर, यहाँ तक क्लियर हुआ। अब क्या करोगे, देखो ये जो एन है इसको इधर बुला लो, जब एन इधर आएगा तो इधर आकर के ये मल्टीप्लाई में हो जाएगा, which is equal to X one plus X two plus X three, इसी प्रकार से ये आगे बढ़ता जाएगा, यहाँ तक गया, ठीक है। तो अब ये ध्यान में रखना क्योंकि अभी इसके आगे जरूरत पड़ेगी, ठीक है। चलो अब आगे थोड़ा बढ़ते हैं और एक और बात बताऊं। देखो जैसे अगर मुझे मान लीजिए वाई बार निकालना है तो क्या करूंगी, ये जो ऑब्जर्वेशंस दिए गए हैं वाई वन वाई टू, इन सभी को जोड़ करके डिवाइड कर दूंगी नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से, यानी ऐसे होगा Y one plus Y two plus Y three, ऐसे करके ये आगे बढ़ता जाएगा, वाई एन तक जाएगा। डिवाइड करेंगे, ये कितने नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन है, एन है, फिर एन को इधर बुला लो, जब एन इधर आएगा तो वाई, वाई का bar into N which is equal to क्या आएगा, Y one plus Y two, ऐसे करके ये आगे बढ़ता जाएगा, कहाँ तक, वाई एन तक। तो ये दोनों चीजें आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अब चलो जरा हम लोग जेड बार की बात कर लेते हैं। तो जेड बार का मतलब क्या है कि इन दोनों भी ऑब्जर्वेशंस का क्या है वो मीन है, बराबर। तो देखो ये भी ऑब्जर्वेशन, ये भी ऑब्जर्वेशन, सभी का हम देखो मीन निकालने का यही होता है ना formula, total sum of all observations upon total number of observations. तो ये भी ऑब्जर्वेशन, ये भी ऑब्जर्वेशन, जब दोनों आपस में जुड़ जाएंगे, ठीक है, और फिर हम डिवाइड कर देंगे टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से, तो फिर हमें मीन मिल जाएगा, यानी कि जेड बार मिलेगा। तो देखो जेड बार, जेड बार यहाँ पर क्या होगा, X one plus x two plus x three पूरा ये एक्स एन तक जाएगा। और फिर इसमें हम जोड़ेंगे, किसको प्लस करेंगे, y one plus y two और ऐसे करके ये पूरा वाई एन तक जाएगा। एंड आप इसको डिवाइड करोगे नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से, तो एक्स वाले कितने ऑब्जर्वेशन है, एन ऑब्जर्वेशन है, और वाई वाले भी कितने हैं, एन है। अब इसको सॉल्व करो जरा, देखो कैसे होगा, z bar which is equal to, यहाँ पर देखिएगा x one plus x two plus x n, है ना, यहाँ से यहाँ तक की अगर मैं बात करूँ, ध्यान से देखो तो ये आपको सिमिलर दिखाई दे रहा होगा, ये और ये दोनों सिमिलर है, ये किसके इक्वल है, इसके इक्वल है, यानी इसके प्लेस में हम इसको लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, एक्स बार इंटू एन करके लिख सकते हैं। फिर बीच में प्लस का साइन, प्लस का साइन। अब इधर देखो ये और ये दोनों आपस में सिमिलर है, है ना, तो इसके प्लेस पे, इसके प्लेस पे क्या मैं इसको लिख सकती हूँ, बिल्कुल। तो यहाँ पर मैं क्या लिख दूंगी, वाई बार इंटू एन लिख दूंगी। एंड डिवाइड हम किससे करेंगे प्यारे दोस्तों, तो एन प्लस एन कितना होता है, टू एन होता है। लो भैया डिवाइड कर दिया। अब क्या, अब बोलो अब ये कैसे सॉल्व होगा, तो ये ऐसे सॉल्व होगा। देखो दोनों में आपको कुछ कॉमन दिखाई दे रहा है, एन कॉमन है, एन यहाँ पर भी है यहाँ पर भी है, तो एन को मैंने कॉमन ले लिया, ब्रैकेट के अंदर आएगा x bar plus y bar upon में टू एन। अब क्या कैंसिलेशन करो, एन से एन कट गया, यानी कि जेड बार हमें क्या मिलता है, देखो मैं इधर लिख देती हूँ, therefore z bar which is equal to x bar plus y bar upon में आ गया टू, और ये है आप सभी लोगों का फाइनल आंसर। देखो x bar plus y bar upon में आ गया टू, समझ में आया? तो ऐसे करके ये सॉल्व करना था। बताओ अब कौन सा ऑप्शन राइट है, है ना, कहाँ पे ये ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आप बोलेंगे कहीं ना दिख रहा है, ये बार है, देख लो, ठीक है, ये है आपका ऑप्शन एक करेक्ट आंसर, ठीक है, समझ आ गया। तो ये था आपका फिफ्थ सब क्वेश्चन जो हमने सॉल्व कर लिया। नाउ अब हम बात करेंगे हमारे अगले सवाल यानी कि सिक्स्थ सब क्वेश्चन की। इसमें क्या लिखा हुआ है देखिएगा, यहाँ पे भी हमें थोड़ा सा कैलकुलेशन करना पड़ेगा। देखो इसमें लिखा है कि the mean of five numbers is 80, यानी कि पांच नंबर्स का, देखो नंबर्स कितने हैं, पांच, यानी फाइव ऑब्जर्वेशन है जिसका मीन यहाँ पे 80 दिया है। अच्छा, और चार ऑब्जर्वेशंस का, चार नंबर्स का देखो मीन कितना दिया है, 46 दिया है। Then find the fifth number, तो फिर हमें फिफ्थ नंबर बताना है। यानी कहने का मतलब क्या है, मान लो यहाँ पे पांच ऑब्जर्वेशंस थे, ठीक है, तो उन सभी का मीन यहाँ पे 80 दिया, एक ऑब्जर्वेशन को इधर से गायब कर दिया, बचते हैं चार ऑब्जर्वेशन। तो ये जो चार ऑब्जर्वेशन बचे हैं ना, इनका मीन है 46। तो फिर आपको ये जो हमने ऑब्जर्वेशन निकाला था वो हमें बताना है। तो कैसे बताएंगे, बहुत सिंपल है। देखो सबसे पहले ये जो पांच ऑब्जर्वेशन है ना, देखो इस टाइप का क्वेश्चन हमने पहले भी सॉल्व किया, एक दो तीन चार और ये पांच, ठीक है, ये पांच ऑब्जर्वेशन है। पहले हम इनका सम निकाल लेंगे। देखो पाँच चार नौ, नौ चार नौ, रुको, दो एक तीन, तीन तीन छः, छः चार दस पाँच पंद्रह, यानी इसका टोटल आता है पंद्रह। फिर हम, हमने एक ऑब्जर्वेशन को यहाँ से हटा दिया, मान लीजिए एक को हटा दिया, फिर ये जो बचे हुए ऑब्जर्वेशन है इनका सम निकाल लेंगे, पाँच चार नौ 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 दो ग्यारह, ग्यारह तीन कितना हो जाएगा फोर्टीन, यानी फोर्टीन आ गया, ठीक है। देखो ये चार, ये पांच ऑब्जर्वेशन का टोटल, ये बचे हुए चार ऑब्जर्वेशंस का टोटल। मुझे निकाला हुआ ऑब्जर्वेशन अगर बताना है तो मैं क्या करूंगी, टोटल ऑब्जर्वेशन के टोटल में से, मतलब, अ, पांच ऑब्जर्वेशन के टोटल में से चार ऑब्जर्वेशन के टोटल को माइनस कर दूंगी, मुझे पता चल जाएगा कि कौन सा मैंने नंबर निकाला था। देखो क्या है, एक, मैंने एक को निकाला था, है ना। इसी प्रकार से आप किसको भी रिमूव करो आप पता कर सकते हो। मतलब सबसे पहले जितने ऑब्जर्वेशन है उनका टोटल निकालो, फिर जो ऑब्जर्वेशन बचे हुए उनका टोटल निकालो और, अ, टोटल में से उसको माइनस कर दो and then you will get the answer. यहाँ पर भी हम सेम चीज करेंगे, आइए आपको बताती हूँ। यहाँ पे हम पहले निकालेंगे सम ऑफ फाइव ऑब्जर्वेशंस, ठीक है, पाँच। देखो यहाँ पे फॉर्मूला क्या बनेगा, डायरेक्टली हम फॉर्मूला लिखते हैं ना, फिफ्थ ऑब्जर्वेशन, ये मैंने आपको पूरा डिटेल में बताया भी था सॉल्व करके हमारे प्रैक्टिस सेट के अंदर। फिफ्थ ऑब्जर्वेशन हमें कैसे मिलेगा, तो ऐसे मिलेगा। यहाँ पे लिखोगे सम ऑफ फाइव ऑब्जर्वेशंस, पाँच ऑब्जर्वेशंस का टोटल माइनस, इसमें से हम माइनस करेंगे सम ऑफ फोर ऑब्जर्वेशंस, ठीक है। तो सम ऑफ फाइव ऑब्जर्वेशन, पाँच ऑब्जर्वेशन का टोटल हम कैसे निकालेंगे, तो फॉर्मूला क्या होता है सम निकालने का, mean into total number of observations. तो पाँच ऑब्जर्वेशन का मीन कितना दिया, अस्सी दिया, यानी कि अस्सी इंटू फाइव करोगे माइनस, यहाँ पे देखो चार ऑब्जर्वेशन का मीन कितना दिया फोर्टी सिक्स, तो इंटू फोर करोगे एंड यहाँ पे आएगा four hundred, four six twenty four, two four four sixteen one eighteen, minus करो, दस में से चार गया तो छः और नौ में से एक और ये दो, यानी कि दो सौ सोलह आता है, ठीक है। तो दो सौ सोलह देखो कहाँ पर है ऑप्शन में, उम, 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 नहीं दिख रहा है ना, तो है ही नहीं। अब क्या करोगे बताओ, अब ऐसी कंडीशन में क्या करोगे, तो ज़्यादा चिंता मत करो, हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, किसी ऑप्शन को बना देते हैं, क्योंकि हमने तो राइट किया, अब यहाँ पे ऑप्शन नहीं दिया तो गड़बड़ वाली बात हो जाएगी ना, ठीक है। आप अपने टेक्स्ट बुक के पीछे देख सकते हो आंसर क्या दिया है। क्वेश्चन नंबर, अ, फिफ्थ था ना, एक मिनट ये कहाँ से आया, क्वेश्चन नंबर सिक्स था ना, सिक्स सिक्स सिक्स, यस। देखो इसका आंसर दिया आपका ये डी, लेकिन डी में तो कुछ और ही लिखा है, तो आप इसको यहाँ से हटा दो, तुम भागो एंड यहाँ पे इसका ऑप्शन आप दो सौ सोलह कर लो, ठीक है। तो ये आपका सही आंसर है, आप देख लीजिए। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं, यानी कि क्वेश्चन नंबर सेवन। अब इसमें क्या लिखा हुआ है, इस टाइप का भी क्वेश्चन हमने पहले सॉल्व किया था। यहाँ पे लिखा है कि हंड्रेड ऑब्जर्वेशन का मीन है फोर्टी, नाइन्थ ऑब्जर्वेशन था थर्टी, लेकिन हमने उसको रिप्लेस कर दिया बाई सेवेंटी, सेवेंटी से हमने उसको रिप्लेस कर दिया, फाइंड द न्यू मीन, तो फिर हमें नया मीन बताना है। आइए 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 फटाफट से हम इसको सॉल्व कर ले। देखो कैसे होगा, पहली बात तो ये है कि सौ ऑब्जर्वेशन का मीन इतना है तो टोटल सम कितना हो जाएगा सम, सारे ऑब्जर्वेशन का। देखो यहाँ पे हम लिखेंगे कि सम ऑफ हंड्रेड ऑब्जर्वेशन, हंड्रेड ऑब्जर्वेशन का सम, यानी कि ओल्ड वाला सम क्या होगा, है ना, बोलो कितना होगा, क्या करेंगे हम, मीन कितना है फोर्टी, ऑब्जर्वेशंस कितने हैं हंड्रेड, दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो फिर आपको यहाँ पे मिलेगा फोर थाउजेंड, यानी कि चार हजार यहाँ पे टोटल आता है, ठीक है। The ninth observation is thirty. अब यहाँ पे बोला है कि जो आपका नाइन्थ ऑब्जर्वेशन था ना वो था थर्टी, है ना। अब इसको हम क्या कर रहे हैं, रिप्लेस कर रहे हैं बाई सेवेंटी। तो देखो यहाँ पे नया सम हमें क्या मिलेगा, न्यू सम निकालेंगे तभी तो हमें न्यू मीन मिलेगा ना। तो देखो आपको बताते हैं, ये हमारा पुराना सम था चार हजार। अब जिसमें से हम क्या कर रहे हैं, देखो हम ना थर्टी लिखने की बजाय लिख क्या रहे हैं, सेवेंटी लिख रहे हैं ना। तो जो हमने वो थर्टी लिखा था, थर्टी को अब हटा दो और फिर ये जो सेवेंटी हम लिख रहे हैं इसको यहाँ पे जोड़ दो, फिर आपको नया सम मिलेगा ये रिप्लेस करने के बाद। समझ में आ रहा है? तो यहाँ पे देखो चार हजार, फिर यहाँ पे आ जाएगा प्लस में फोर्टी, है ना? प्लस में फोर्टी क्यों आएगा? क्योंकि क्योंकि बड़ा नंबर प्लस में है, हमने इसको माइनस किया। अब जोड़ो इसको फोर ज़ीरो फोर ज़ीरो, बराबर। अब यहाँ पे ऑब्जर्वेशन तो उतने ही रहेंगे, हंड्रेड ऑब्जर्वेशन ही रहेंगे, है ना? क्योंकि एक देखो जैसे नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन तो चेंज नहीं होंगे ना, आप भले ही थर्टी ऑब्जर्वेशन की जगह पे लिख रहे हो सत्रह सत्रह या फिर सेवेंटी कुछ भी लिख रहे हो, लेकिन नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन तो सेम रहेंगे ना। आप सोचो एक दो तीन, तीन ऑब्जर्वेशन है, अब मैंने तीन को हटा करके यहाँ पे पांच लिख दिया, फिर भी तो नंबर सेम रहेगा। तो वही बात है, यहाँ पे हमें क्या लिखना था, न्यू मीन पता करना था ना। अब यहाँ पे हम लिखते हैं नया mean. So what is the formula for mean? तो ऊपर आता है हमारा sum which is four zero four zero and divided by total number of observations which is hundred. Now divided zero zero cancelled, यानी कि यहाँ पे आ जाएगा फोर्टी पॉइंट फोर। ओके, तो फोर्टी पॉइंट फोर कहाँ पर है देख लो भैया, ऑप्शन देख लो आपका बी, यानी कि ये आपका सही जवाब हो जाएगा। तो सातवां सवाल का आंसर यहाँ पर आता है ऑप्शन नंबर बी। देख लो काफी सिंपल था, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन पे चले हम, आइए। ये था हमारा आठवां सवाल, आठवां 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 ये रहा, ठीक है। यहाँ पे क्या दिया है, what is the mode of, अच्छा मोड हमें बताना है, तो मोड तो हम जानते हैं जिसकी फ्रीक्वेंसी सबसे ज्यादा वही हमारा मोड होता है, यानी वो जो सबसे ज्यादा बार रिपीट होता है वही हमारा मोड कहलाता है। तो बताइए इसमें मोड क्या होगा, काउंट कर लो। उन्नीस कितनी बार है, बस दो बार है। सबसे ज्यादा टाइम क्या है, हम्म, सोचो सोचो सोचो, उन्नीस एक दो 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 दो, ये दो ही बार है। पंद्रह एक दो तीन, फिर बीस तो दो ही बार है, पच्चीस तो एक ही बार है, यानी कि उन्नीस आपका सही जवाब हो जाएगा, यानी कि option C is the correct answer, इसको आप टिक कर सकते हो, ठीक है। आठवें सवाल में किसको टिक करोगे, ऑप्शन, अच्छा रुको एक मिनट, उन्नीस नहीं, उन्नीस नहीं, उन्नीस नहीं, पंद्रह, ठीक है पंद्रह, तो ये आपका सही जवाब हो जाएगा। मैंने गलती से उन्नीस कर दिया था क्योंकि पंद्रह तीन बार है, उन्नीस बस दो ही बार है। फिर आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं, यानी कि नाइन्थ क्वेश्चन। इसमें क्या लिखा है, व्हाट इज द मीडियन, मतलब यहाँ पर ये डेटा दिया गया, अब इसका मीडियन आपको बताना है। तो मीडियन निकालने के लिए सबसे पहले इस डेटा को असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना होता है। इसको असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज कर लो पहले, तो सबसे छोटा पाँच, उससे बड़ा है सात, फिर उससे बड़ा है, उससे बड़ा फिर से सात आ गया ना, देखो दो दो बार सात है, फिर नौ एंड यहाँ पे आ जाएगा दस दस। कितने हैं काउंट करो, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है छः। अब देखो ये इवन नंबर आ गया, तो क्या करना पड़ेगा, इवन होता है तो क्या करना होता है, जो बीच वाले मिडिल वाले टर्म्स आते हैं उनका हमें एवरेज निकालना होता है। तो हम क्या करेंगे, बीच में ये दोनों आ रहे हैं ना, सात प्लस नौ, इसका एवरेज निकाल लेते हैं, टू से डिवाइड करके नौ सात सोलह, डिवाइड कर दो कितना आएगा आठ, यानी कि आठ आपका सही जवाब है। बोलो कौन सा ऑप्शन राइट होगा, option C is the correct answer, इसको आप लोग टिक कर सकते हो, ठीक है। चलिए दसवें सवाल पे चलते हैं, यानी कि ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है हमारे क्वेश्चन नंबर वन का भी और इस वीडियो का भी। इसमें हमें क्या बताना है, देखो from the following table what is the cumulative frequency of less than type for the class thirty to forty. यानी मान लीजिए यहाँ पे आप ये लेस देन वो वाला निकाल रहे हो, जैसे लेस देन क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी हमने देखा था ना, ये C F less than वाला, बराबर। तो अब आपको बताना है कि ये जो क्लास रहेगी आपकी थर्टी टू फोर्टी है ना, इसमें कौन सा आ, कितना नंबर आएगा वो आपको बताना है। तो देखो लेस देन क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी जब भी हम निकालते हैं तो क्या करते हैं, ऊपर से एक एक करके जोड़ते जाते हैं। जैसे देखो सबसे पहला क्या आएगा, सात आएगा, लिख दिया मैंने। उसके बाद दूसरे वाले क्लास में क्या आएगा, सात और तीन ये दोनों जुड़ जाएंगे यानी कि दस आएगा, बहुत अच्छे से मैंने बताया था। फिर दस में ये बारह को जोड़ेंगे तो बाईस हो जाएगा, फिर बाईस में ये तेरह को जोड़ेंगे तो कितना होगा, बाईस और तेरह कितना होगा, इधर पाँच और इधर तीन, पैंतीस हो जाएगा। पैंतीस में दो को जोड़ेंगे तो अगले क्लास में आएगा सैंतीस, सैंतीस सैंतीस सैंतीस, यानी कि यहाँ पर आ जाएगा थर्टी सेवन। हमें क्या बताना था कि थर्टी टू फोर्टी क्लास में कौन सा नंबर आएगा, थर्टी टू फोर्टी यानी कि ये ये वाली क्लास सेकेंड क्लास यानी कि थर्टी फाइव आएगा। तो थर्टी फाइव ये आपका सही जवाब हो गया, है ना। देखो इसका इसका जो आंसर है वो आप डायरेक्टली निकाल सकते हो ना कैलकुलेट करके। अब ऐसा थोड़े ना, अब इस इतने छोटे सवाल के लिए आप पूरा टेबल बनाओगे। ओके, डायरेक्टली इधर से कैलकुलेट करो, सात तीन दस, दस इधर आ गया दस, ठीक है, मतलब रुको यहाँ पे सात आया, ठीक है, इधर कितना आ गया भैया, दस आ गया, इधर कितना आएगा, इधर आ गया बाईस, ओके, यहाँ पे आते आते ये पैंतीस हो गया और यहाँ पे आते आते लास्ट में ये सैंतीस हो गया। तो पैंतीस आ रहा है ना, इसमें हमसे यही पूछा गया था, तो इसको आप टिक कर दो, यही आपका सही जवाब है, ठीक, देख लीजिए। तो यहाँ पर हम लोगों ने ये क्वेश्चन भी सॉल्व कर लिया है, आप देख सकते हो। तो देखो प्यारे दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि हम लोग क्वेश्चन नंबर वन को ही सॉल्व करेंगे इस वीडियो में, तो बिल्कुल हमने क्वेश्चन नंबर वन को कंप्लीट कर लिया है और मेरे ख्याल से आपको सारी चीज़ समझ में आ गई होंगी। ओके, तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में बहुत ही जल्द। आप सभी लोग अपना ध्यान रखिए और पढ़ाई करते रहिए, ठीक है। चलिए बाय बाय एवरीवन।